नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel latest notification में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप किस तरह से घर बैठे केंद्रीय विद्यालय class 1 का फॉर्म भर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर से। सबसे पहले आपको जाना है गूगल पर और गूगल पर जाकर आपको लिखना है kendriya vidyalaya admission class 1। जब आप लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने पहली लिंक आएगी ऑनलाइन एडमिशन की, उस पर आपको क्लिक करना है और आपके सामने एक ये ऑरेंज कलर का बटन आएगा जिस पे होगा कि पंजीकरण करें, आपको इस पर क्लिक करना है। इसमें तीन चार डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, जैसे कि आप बच्चे का आधार कार्ड, आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, एक पासपोर्ट फ़ोटो और बर्थ सर्टिफिकेट। आपको ये सभी चीज़ों को तैयार रखना है और इसके बाद आपको सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पर आपको इस टिक पर चेक करके और आगे प्रोसीड कर देना है। और सबसे पहले ये जो है ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, तो इसमें अपने बच्चे का नाम लिखना है। नाम लिखने के बाद में आपको यहाँ पर बच्चे की ये <clears throat> हैंडीकैप्ड है या नहीं, ये येस या नो पर सेलेक्ट करना है और उसकी डेट ऑफ बर्थ को डाल देना है। डेट ऑफ बर्थ भरते समय आपको बहुत ही सही तरीके से डेट ऑफ बर्थ डालनी है, नहीं तो फॉर्म आगे नहीं बढ़ेगा और कोई ना कोई एरर आ जाएगा। फिर आपको अपना मोबाइल नंबर और अपना मेल आईडी यहाँ पर डालना है और ये दोनों को जब आप डाल दें तो फिर कैप्चा कोड फिल कर कर यहाँ पर आपको इस फॉर्म को रजिस्टर बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप रजिस्टर बटन पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ एक ओटीपी का स्क्रीन आ जाएगा कि जब आपको सारी डिटेल्स आप सही फिल कर दें तो अपने ओटीपी को आप यहाँ फिल करके और कैप्चा कोड को फिल करें। तो मैं अपना ओटीपी यहाँ पर डाल देता हूँ और कैप्चा कोड जो है वो भी फिलअप कर देता हूँ। इन दोनों को फिल करने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड बन गया है। इस लॉगिन कोड को यहाँ पर मुझे कॉपी करना होगा। लॉगिन कोड को कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे जो है लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। लॉगिन कोड को ध्यान से कॉपी कर लें और कॉपी करके आगे जाके यहाँ पर इस सेम लॉगिन कोड को अगेन डालें। यहाँ पर बच्चे का जो डेट ऑफ बर्थ है उसको वापस डालें और उसके बाद में अपना जो मोबाइल नंबर है उसको वापस दोबारा से इस पे दर्ज करें। दर्ज करने के बाद में अपना कैप्चा फिल करें और नेक्स्ट करें। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बच्चे का नाम और जो डिटेल्स हमने रजिस्ट्रेशन के वक्त भरी थी वो सारी डिटेल्स खुलकर आ चुकी हैं हमारी स्क्रीन पर। और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है बीपीएल कैटेगरी या एससी कैटेगरी। यदि आप एससी कैटेगरी के हैं, आपके पास में बीपीएल कार्ड नहीं है तो आप एससी को सेलेक्ट करिए, अन्यथा आप बीपीएल श्रेणी को सेलेक्ट करिए। यदि आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी सर्टिफिकेट रखते हैं तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को सिलेक्ट करिए। और सेलेक्ट करने के बाद ये डिटेल्स, जैसे कि मैं बीपीएल कार्ड को सिलेक्ट कर रहा हूँ तो आपको यहाँ पर अपना बीपीएल नंबर डालना है। बीपीएल नंबर आपकी समग्र आईडी होती है या फिर आपकी पात्रता पर्ची पर भी उसका क्रमांक लिखा होता है, आप दोनों में से किसी को भी डाल सकते हैं।
उसके बाद में जहाँ से आपकी पात्रता पर्ची या राशन कार्ड जारी हुआ है वहाँ पे आपको फूड ऑफिसर भोपाल या फूड ऑफिसर जो भी आपका जिला लगता हो वो लिख के डाल देना है। नेक्स्ट स्क्रीन पर जब आप आएंगे तो आपके सामने एक ऐसा स्क्रीन आएगा जहाँ पर मम्मी और पापा का नाम आपको डालना है बच्चे के। मम्मी पापा का नाम डालने के बाद में यहाँ पर सेम एड्रेस वाले ऑप्शन पर आपको येस कर देना है। तो जो दोनों के एड्रेस हैं वो बिल्कुल फिल हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पर दोनों का नाम लिख के उनके एड्रेस को फिलअप कर देता हूँ। दोस्तों, जब आप यहाँ पर इस चीज़ को कर दें फिलअप तो आप एड्रेस में येस का बटन ज़रूर दबाएं। यहाँ पे पापा जो कैंडिडेट है उनके फादर का या पिताजी का नाम यहाँ डालने के बाद में आपको बिल्कुल सेम करके इसको आगे बढ़ जाना है। मेल आईडी, मोबाइल नंबर की कोई आवश्यकता नहीं है। ये स्क्रीन बहुत ध्यान से देखिए, आपको तीन स्कूलों को सेलेक्ट करना है। इन तीन स्कूलों का ये ऑप्शन मैंने आपको दिखा दिया है। सबसे पहले मैं मध्य प्रदेश में, जैसे मेरा जो कैंडिडेट है वो भोपाल का रहने वाला है, तो मैं भोपाल के जो तीन सबसे पास के केन्द्रीय विद्यालय हैं उनको सेलेक्ट करूंगा। आरटीई यानी राइट टू एजुकेशन के तहत, शिक्षा के अधिकार के तहत हमें पाँच किलोमीटर के दायरे में रहकर ही स्कूलों का चयन करना है। अगर आप पाँच किलोमीटर से अधिक किलोमीटर से अधिक के स्कूलों का चयन करेंगे तो आपके बच्चे के लिए आपको वैन का पैसा स्वयं से देना होगा। लेकिन यदि आप पाँच किलोमीटर से कम के दायरे का सिलेक्शन करते हैं तो आपके बच्चे के लिए आपको वैन का कोई पैसा नहीं देना होगा। वो फ्री में ही स्कूल की वैन से जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, या वो अपने कन्वीनियंस अनुसार जैसे जाना चाहे जा सकता है। आपको पाँच किलोमीटर से कम का दायरा ही चूज़ करना है, आप इस बात का विशेष ध्यान रखें। और ये जो ऑप्शन है आप देख सकते हैं कि सबसे नीचे ये ऑप्शन जो आएगा इसमें आपको फोर्थ वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर देना है। यदि आपका जो बच्चा है, कैंडिडेट है, उसके पिताजी कोई प्राइवेट नौकरी में है, उनका कोई जॉब नहीं करते, तो आपको इन तीनों स्कूलों के सिलेक्शन करते वक्त ये फोर्थ वाले ऑप्शन को क्लिक कर देना है। फोर्थ वाले ऑप्शन को मैं सेकंड वाले में भी क्लिक कर देता हूँ और फर्स्ट वाले में भी जाके मैं ये जो लास्ट ऑप्शन है इसमें फोर्थ ऑप्शन को सिलेक्ट करके यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट के बटन को दबा देता हूँ। फटाफट आपको इसमें not applicable select करना है क्योंकि आप कोई काम कोई ऑटोनॉमस या स्टेट गवर्नमेंट में नहीं है। आपको यहाँ बड़ी ध्यान से दो सौ छप्पन के बी में बच्चे का फ़ोटो और उसका बर्थ सर्टिफिकेट जो है कन्वर्ट करना है। यदि आपको नहीं पता है कैसे करते हैं तो आप कंप्रेस इलेवन जोन की वेबसाइट पर जाके अपने बच्चे के बर्थ और फ़ोटो को दो सौ छप्पन के बी में कन्वर्ट कर लें। मैंने अपना फ़ोटो ऑलरेडी कन्वर्ट करके रखा था, तो मैं यहाँ पर फटाफट अपना जो बर्थ सर्टिफिकेट है उसको अपलोड कर देता हूँ। अपलोड करने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ डन का एक ऑप्शन <clears throat> लिखा आ गया है, उसको ओके करके अब मैं यहाँ पर अपने बच्चे का पासपोर्ट फ़ोटो जो है उसको क्लिक करके अपलोड कर देता हूँ।
तो यहाँ पर मैंने अपने कैंडिडेट की फ़ोटो को क्लिक करके अपलोड कर दिया है और अपलोड करने के बाद में हम यहाँ पर ये जानकारी केवी स्कूल की अच्छे से पढ़ लेंगे कि हमने जो स्कूल सेलेक्ट किए हैं वो सही किए हैं या नहीं, और बस फिर हम नेक्स्ट के बटन को क्लिक कर देंगे। आपको यहाँ पर इस पर रेडियो बटन पर टिक कर देना है, टिक करके ओके पर क्लिक करना है और आप देख सकते हैं यहाँ एक प्रीव्यू का ऑप्शन आ गया है। आपको बड़े ध्यानपूर्वक इस पूरे फॉर्म को पढ़ लेना है कि इसमें कोई गलती तो नहीं है। यदि दोस्तों आपने इस फॉर्म को ढंग से नहीं पढ़ा तो फिर ये बाद में सही नहीं होगा। जब आप पढ़ लें तो आपको यहाँ पर जाने के बाद में फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है और जब आप श्योर हो जाएं कि हाँ आपका फॉर्म बिल्कुल सही भरा चुका है तो येस पर क्लिक करके आपके मोबाइल पर एक ओटीपी जो है वो भेज दिया जाएगा। आपको उस ओटीपी को अपने मोबाइल फ़ोन से देखकर यहाँ पर टाइप करके और फाइनल सबमिट पर क्लिक करना है और इसका एक प्रिंट आउट जो है वो निकाल लेना है। तो दोस्तों अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, चैनल अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इसके पैसे नहीं लगते हैं। Thank you for watching.